नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा इस video में लेकर आई हूँ class 11th के painting subject का chapter number 10 इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला के कुछ कलात्मक पहलू। दोस्तों ये आपके सेकेंड टर्म syllabus का थ्योरी में लास्ट chapter है। अ, इससे पहले हमने पढ़ा है स्थापत्य कला, अ, भारतीय मूर्तिशिल्प और मंदिरों को, और अब हम पढ़ेंगे इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला को। इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला क्या है? तो एक ऐसी स्थापत्य कला जिसके अंदर भारतीय तत्व भी हैं और इस्लामिक यानी कि, अ, जो, अ, न, अ, बाबर और हुमायूं शाहजहां ने जो इसके अंदर इस्लाम तत्व को डाला है, और ये कहाँ से आया है? ईरान और फारस से। तो ईरान और फारस की स्थापत्य कला प्लस भारतीय स्थापत्य कला को मिलके बनता है इंडो इस्लामिक कला, जिसके दो महत्वपूर्ण उदाहरण जो आप इस chapter में पढ़ेंगे वो है गोल गुंबद बीजापुर और कुतुब मीनार दिल्ली, जिसके अंदर हमको भारतीय और मुगल, अ, स्थापत्य कला साथ-साथ देखने मिलती है। तो इसका, अ, जो प्रारंभ था वो कब हुआ था? 7वीं से 8वीं शताब्दी के बीच इसका आरंभ होना शुरू हुआ था, क्योंकि, अ, मुगल साम्राज्य की स्थापत्य, अ, अ, स्थापना से पहले ही मुस्लिम, अ, व्यापारी या धर्म प्रचारकों ने, आक्रांताओं ने, अ, हमारे इंडिया में आना शुरू कर दिया था। और 600 वर्ष बीत जाने के बाद 12वीं शताब्दी में फिर, अ, यहाँ पर जो निर्माण की तकनीक है उनके अंदर परिवर्तन आने शुरू हो गए थे। तो और कुछ इस्लामिक विशेषता क्या होती हैं, जैसे, उम, अ, मेहराबदार, अ, अ, मेहराब का प्रयोग, जैसे हमारे यहाँ जो चौखट बनाई जाती थी वो गोलाकार या फिर चौकोर आकार में बनाई जाती थी, लेकिन जो मुग़ल, अ, इस्लामिक स्थापत्य की देन है वो है लयदार मेहराबदार, अ, चौखटों का या खिड़कियों का प्रयोग। और इसके अलावा कुछ, अ, कोष्ठक और, अ, जो गुंबद हैं वो गोलाकार गुंबद जिसको अर्ध कटोरे का आकार देते हैं वो भी मुग़ल स्थापत्य की ही या इस्लामिक स्थापत्य की ही देन हमारे यहाँ पे माना जाता है। अ, अगर मैं आपको, अ, बताऊँ तो जो चारबाग शैली है, अ, वो भी मुग़ल, अ, स्थापत्य की ही देन है। चारबाग शैली क्या होती है, जिसके अंदर बीचों बीच मुख्य इमारत को बनाया जाता है और उसके चारों तरफ चारों दिशाओं में चार, अ, दरवाजे या तोरण छोड़े जाते हैं और वहाँ पर चारों तरफ रास्ता बनाया जाता है। इसको बोला जाता है चारबाग शैली, जिसको बाबर हमारे यहाँ पर लेकर आए थे। और ये जो शैली हम पढ़ रहे हैं इंडो इस्लामिक शैली, इसको और इंडो सारसेनिक और इंडो इस्लामिक स्थापत्य के नाम से भी जाना जाता है। ई वी हिवेल ने, अ, कहा था कि हिंदुओं ने अपने धार्मिक विश्वासों के साथ अनेक देवी देवताओं के अस्तित्व को विभिन्न रूपों में स्वीकारा है जो सर्वव्यापी है।
जबकि मुस्लिम केवल एक दिव्य शक्ति मोहम्मद को मानते हैं। अतः हिंदू इमारत के विभिन्न हिस्सों को देवी देवताओं की मूर्तियों, आकृतियों व चित्रों से सजवाते हैं, जबकि इस्लाम में इन सब की मनाही है। अतः मुस्लिम वास्तुकारों ने अपनी कला का प्रदर्शन पत्थर व प्लास्टर के ऊपर ज्यामितीय आकृतियाँ बनाकर किया, या फिर उन्होंने सुलेखन के द्वारा कुरान की आयतों का आयतों का प्रयोग सजावट में किया। जैसे कि आपको यहाँ पे ये देखिए, जिस मेहराब की मैं बात कर रही हूँ वो मेहराब यहाँ पे आपको ताजमहल में देखने मिल जाएगी। ये जो इस तरह से जा रहा है, मैं आपको पेंसिल से मार्क करके दिखाती हूँ, ये की बात कर रही हूँ मैं। ये जो मेहराब है ना, ये हमको मुग़ल या फिर इस्लामिक कला की देन है और इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया गया है ताजमहल में। इसके अलावा बहुत सी मुस्लिम इमारतों में इस तरह की मेहराब को देखा जाता है, जबकि भारतीय जो मेहराब थी वो बनाई जाती थी या तो इस तरह गोलाई से या तो इस तरह से चौरस आकार में। लेकिन ये वाली मेहराब हमको दी गई है, नुकीली मेहराब जिसको बोलते हैं, ये दी गई है इस्लामिक वास्तुकला के द्वारा। इसके अलावा ये जो नक्काशी आपको यहाँ पर देखने मिल रही है इस गेट के ऊपर, इस तरह की नक्काशी भी हमको मुग़ल स्थापत्य में ही देखने के लिए मिलती है। बात कर लेते हैं कुतुब मीनार, जो हम पढ़ने वाले हैं, जो हमारे सिलेबस में है। तो कुतुब मीनार सबको पता है, दिल्ली में है, मेहरौली में है। आप सभी लोग कई बार जब स्कूल से पिकनिक जा रहे होते हो तो आप कुतुब मीनार देखने जाते भी हो। और इसके संस्थापक हैं कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश। इसको बनाया गया है लाल बलुआ पत्थर व सफ़ेद संगमरमर से, और ये ईसा की बारहवीं शताब्दी में इसका निर्माण किया गया है और इसको भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने संरक्षण भी प्रदान किया गया है। अगर इसके बाद में देखा जाए तो इसकी ऊंचाई बहत्तर पॉइंट पाँच मीटर ये ऊंचा है और इसके अंदर पाँच मंजिला ये इमारत है। और कुतुबुद्दीन ऐबक और उसके उत्तराधिकारी इल्तुतमिश ने इसका निर्माण करवाया था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी तीन मंजिलों का निर्माण कराया था और बाकी की दो मंजिलों का निर्माण इल्तुतमिश ने करवाया था। और कुतुब का अर्थ होता है, कुतुब का अर्थ होता है स्तंभ, और ये एक स्तंभ के आकार में ही इस मीनार को बनाया गया है। इस मीनार के अंदर कुव्वतुल उल इस्लाम मस्जिद के दक्षिणी प्रवेश द्वार को अलाई दरवाज़ा कहा जाता है। यहाँ पर एक मस्जिद भी है जिस मस्जिद का नाम है कुव्वतुल उल इस्लाम मस्जिद, और उसका जो दरवाज़ा है वो अलाई दरवाज़ा कहलाता है। और कहते हैं इस अलाई दरवाजे का निर्माण जो था वो अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। इस मीनार का जो परिमाप है वो तेरह पॉइंट पचहत्तर मीटर है और ऊपर जब ये इमारत आगे बढ़ती है, स्तंभ आगे बढ़ता है तो वो कम हो जाता है और टू पॉइंट पचहत्तर रह जाता है।
इस तरह से ये पांच मंजिल की इमारत हमारी बनी हुई है। जो नीचे की तीन मंजिलें जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी वो बलुआ पत्थर से बनी हुई है, जबकि ऊपर की जो दो मंजिल इल्तुतमिश ने बनवाई थी वो सफ़ेद संगमरमर से बनाई गई है। ऊपरी मंजिल फिरोज शाह तुगलक के समय पे क्षतिग्रस्त हो गई थी और फिर उसका बाहर से दोबारा से उसको मतलब सजाया गया, संवारा गया और उसका संरक्षण किया गया। इसके अंदर गोल सीढ़ियाँ बनी हुई हैं जो कि अंदर जाने का रास्ता पहले क्या होता था कि इसके अंदर उन सीढ़ियों पे चढ़ के पांचवी इमारत पे पहुंचा जा सकता था, पर अब उन सीढ़ियों को बंद कर दिया गया है दुर्घटना से बचने के लिए। दोस्तों, जो दूसरा स्थापत्य आप पढ़ेंगे वो है गोल गुंबद, जिसको हम गोल गुंबज भी बोलते हैं, और ये बीजापुर में है। और इसका जो ये चारों तरफ जो मीनारें बनी हुई हैं और जो उसके ऊपर गुंबद बना हुआ है वो आकर्षण का विशेष केंद्र है। ये बीजापुर कर्नाटक में है। मोहम्मद आदिल शाह ने इसका निर्माण करवाया था। ईंट और चूने पत्थर से ये बना हुआ है और 1659 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण इसका संरक्षण करता है। और इसको एक स्मृति या फिर मकबरा बोला जाता है जो कि था मोहम्मद आदिल शाह का, और उन्होंने अपने जीवन काल में ही अपने इस मकबरे का निर्माण करवा दिया था। ये भी इंडो इस्लामिक शैली में बनी हुई एक इमारत है और इसकी जो आधार है, जो चौकोर चबूतरा है, वो सैंतालीस पॉइंट पाँच मीटर का है, यानी कि एक भुजा इतनी है। और जो इसका व्यास है, जो ऊपर गुंबद बना हुआ है, मैं इस वाले गुंबद की बात कर रही हूँ, ये जो गुंबद ऊपर बना हुआ है ये चवालीस मीटर व्यास में बना हुआ है और इसकी जो टोटल ऊंचाई है वो तैंतीस पॉइंट बाईस मीटर है। एक कमल की पंखुड़ी के रूप में आकृति इसकी बनाई हुई है और एशिया के बड़े गुंबदों में से ये एक है। इसके अंदर एक विशाल हॉल है और एक गैलरी है, आर्क इसको प्रदान की गई है। अष्टकोणीय सात मंजिलों वाली इमारत इसको बोला गया है और क्यों बोला गया है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ जो आपको ये मीनारें दिख रही हैं चारों तरफ जो एक मिनट, ये चारों तरफ जो बनी हुई है इसके अंदर आठ मंजिल है और अष्टकोणीय है, आ, मतलब कि सात मंजिल इमारत है और इसके अंदर आठ तरफ ये जो दरवाजे आपको ये छोटे-छोटे से दिख रहे हैं वो आठ दरवाजे बनाए गए हैं और सप्त मंजिला इमारत है ये चारों तरफ, इसलिए इसको अष्टभुजाकार भी एक बार को बोल दिया जाता है।
तो दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको ये दोनों इमारतें समझ आ गई होंगी जिनको हम पढ़ रहे हैं इंडो इस्लामिक वास्तुकला में। तीसरी इमारत पहले इसके अंदर ताजमहल हुआ करती थी, लेकिन अब ताजमहल वो 21-22 के सिलेबस में नहीं है। सिर्फ ये दो इमारतें आपके सिलेबस में आएंगी, इन पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आशा करती हूँ आपको समझ आया होगा। मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह के इन्हीं चैप्टर्स के बाकी और नोट्स लेने के लिए बने रहें मेरे साथ EXAMACHIEVEMENT के साथ। धन्यवाद दोस्तों।